हेलो एवरीवन, मैं Mithun Singh स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। एक नई रिक्रूटमेंट आई है केंद्रीय विद्यालय संगठन से, तो उसके बारे में बात करेंगे, जानने की कोशिश करेंगे कि आप कब तक अप्लाई कर सकते हो और सारी इन्फॉर्मेशन आपको वन बाय वन मिल जाएगी। तो आपको क्या करना है, इस वीडियो को पूरा देखना है और अपने दोस्तों तक इसे शेयर करना है। तो देखिए यहाँ पे आपको दिखेगी हमारे पूजनीय प्रधानमंत्री जी का फोटो, और क्या कमाल का काम किया है इन्होंने पेंडेमिक में। भारत में एक भी मौत नहीं होने दिया है इन्होंने, बिल्कुल पूरे भारत को, पूरे इंडिया को इन्होंने एकदम मसीहा की तरह बचा के रखा है। सबको फ्री में वैक्सीन इन्होंने प्रोवाइड किया है। वो अलग बात है कि कुछ कंट्रोवर्सी हुई तब इन्होंने माना, लेकिन बहुत अच्छे से काम किया है। मोदी जी की जयकार होनी चाहिए। और KVS में तो खैर इन्होंने 50-60 लाख टीचरों की रिक्रूटमेंट परमानेंट निकाल ही दी है। आपने अगर जॉब नहीं लिया है तो आप गधे हो, क्योंकि मोदी साहब से बड़ा होशियार तो धरती पे कोई पैदा हुआ ही नहीं होगा। और अब भला बुरा मत कहना भक्तों, क्योंकि मैंने मोदी जी की इतनी तारीफ़ कर दी। बिना पैसे लिए हुए तुम्हें दो रुपये मिलते हैं ना पर पोस्ट के, मैंने फ्री में इतनी तारीफ़ कर दी मोदी जी की। तो खैर ज़ोर से बोलिएगा जय मोदी जी की। आगे बढ़ेंगे और रिक्रूटमेंट की इन्फॉर्मेशन आपको दूंगा मैं। देखिए सबसे पहले ना एक, अब मैं अपना थोड़ा सा प्रचार कर लेता हूँ। सबसे पहले आपको सब्सक्राइब करना है चैनल को, सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को और इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए ताकि ये वीडियो और लोगों तक पहुँचे। और एक और बात, चैनल को लाइक सब्सक्राइब तो करना ही है, शेयर कीजिए ना अपने दोस्तों के बीच में ताकि वो भी आ सके यहाँ पे। तो शेयर कीजिए अपने दोस्तों तक, किसी एक दोस्त तक इसे ज़रूर शेयर करिए जो आपके साथ बीएड, बीटीसी, जेबीटी या डीएलएड साथ में आपने करा था। अब देखिए अनाउंसमेंट सेक्शन पे आना है और व्यू ऑल पे जैसे ही आप क्लिक करोगे आपको जो है नई विंडो खुलेगी और यहाँ से देख लीजिए, सारे लोग पूछते हैं ना कि वेबसाइट क्या है, ये वेबसाइट है, स्क्रीनशॉट आप ले लो या फिर टेलीग्राम चैनल पे जुड़िए, वहाँ पे आपको पीडीएफ मिल जाएगी। इंटरव्यू के लिए देखिए कॉन्ट्रैक्चुअल वैकेंसी आई हुई है। सबसे पहले मैं फिर से बोल देता हूँ, यह कॉन्ट्रैक्चुअल वैकेंसी है, I repeat, यह कॉन्ट्रैक्चुअल वैकेंसी है, परमानेंट वैकेंसी नहीं आ रही है क्योंकि मोदी साहब ने 50-60 लोगों को KVS में जॉब दे रखा है और इतने लोगों को जॉब में रखने के बाद अब टीचरों की कहाँ ही ज़रूरत है भारत में। तो खैर यहाँ से देख सकते हो आप, रजिस्ट्रेशन कॉन्ट्रैक्चुअल टीचर की ओपन है और जो ऑनलाइन स्क्रीनिंग टेस्ट है, यानी कि स्कूल में आपका स्क्रीनिंग टेस्ट होगा। Actually screening test is nothing but only interview. आपका जो है दो चार क्वेश्चन वो पूछेंगे, इतने कैंडिडेट होते हैं कि दो चार क्वेश्चनों में ही वो आपको जज करके इंटरव्यू आपका फिनिश कर देंगे। तो आप जाइए और गूगल फॉर्म के माध्यम से आपको अप्लाई करना है। और पोस्ट ग्रेजुएशन की जो इंटरव्यू डेट है वो आप यहाँ से देख सकते हो छब्बीस सात, और टीजीटी का भी छब्बीस सात और प्राइमरी का भी टीजीटी के और पीजीटी के साथ ही है, यानी कि सबका इंटरव्यू एक साथ है, but timing is different different, timing अलग अलग रखा गया है। साढ़े बारह से एक बजे तक जो है पीजीटी के लिए, टीजीटी के लिए दो से ढाई और साढ़े तीन से चार बजे तक आपको रखा गया है यहाँ पे प्राइमरी टीचर के लिए। और इसी तरह से अब आगे बढ़ते हैं और डेट ऑफ इंटरव्यू जो है, रिपोर्टिंग टाइम साढ़े आठ बजे, आपको सारे लोगों को साढ़े आठ बजे पहुंच जाना है। तो एक बात मैं आपको फ्री में एडवाइस दे देता हूं, अपने बैग में एप्पल वगैरह ले जाएं, आप बैग के अंदर एप्पल ले जाएं, वाटर की बोतल ले जाएं, हो सके तो कप केक वगैरह ले जाएं, और जो पैकेट में खाना ले जा सकते हो या फिर आप घरों से अगर कुछ सूखा बना के ले जा सकते हो then you can go, क्योंकि इतना टाइम आपको अंदर में रहना है और वहाँ आप परेशान हो जाओगे। तो ये बातें थी। और यहाँ से देखिए, candidate who have bring with the fully completed biodata along with the print out of the field online registration, जो आप ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करोगे उसका प्रिंट आउट आपको कराना है और वहाँ पे पहुँचना है विथ बायोडेटा। बायोडेटा अपनी एक रिज्यूमे बना लेना आप। प्राइमरी टीचर की सैलरी देखिए मैं आपको बता दूं इक्कीस हज़ार दो सौ पचास रुपये, योगा टीचर की भी सैलरी इक्कीस हज़ार दो सौ पचास रुपये, टीजीटी टीचर की छब्बीस हज़ार दो सौ पचास और सत्ताईस हज़ार पाँच सौ रुपये पीजीटी टीचर को ये देंगे। और क्लिक here to registration, देखिए यहाँ पे आप क्लिक करोगे तो रजिस्ट्रेशन के लिए आप चले जाओगे। मैं यहाँ पे क्लिक करके आपको दिखाता हूँ, गूगल फॉर्म ये खुलेगा, डेफिनेटली मुझे पता था। आपको ये पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पे मैं प्रोवाइड करा दूंगा, टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन कर लेना है। वहाँ पे ये जो फॉर्म है गूगल फॉर्म या फिर जो है सारी इन्फॉर्मेशन आपको टेलीग्राम पे मिलते रहेगी। जुड़ जाइए और रेगुलरली टेलीग्राम चैनल को भी आपको देखते रहना है। देखिए एक मिनट और मैं एक बार ट्राई करता हूँ, ये खुला क्यों नहीं। आप अलग बार में भी ट्राई करोगे तो ये खुल जाएगा। डॉक फाइल है, ये गूगल का फॉर्म है जिसे आपको भर करके सबमिट करना है। देखिए खुल चुका है ये। यहाँ आपको email ID, Gmail ID, whatever जो आपका मोबाइल नंबर है वगैरह आपको भेज देनी है और इसे आपको कंप्लीट कर लेना। चार पेज का ये है, आपको इसे भर देना है। तो फिलहाल के लिए इतना ही। You guys are amazing, keep reading, keep learning, keep growing. Thanks for watching this video. Have a great day.